Good evening students, how you all? So we are beginning with let's action, है ना? Let's action से शुरुआत कर रहे हैं। कोई भी काम दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलकर करेंगे तो अपन बोलते हैं लेट्स एक्शन. कोई भी काम दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलकर करते हैं तो क्या बोलते हैं? लेट्स एक्शन. जैसे कि चलो मैंने बोला चाय पीते हैं, दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति, तो क्या बोलेंगे? लेट्स एक्शन. क्या बोलेंगे? लेट्स एक्शन. चलो कोई भी काम मिल के करते हैं, लेट्स एक्शन. और इसी तरह से कुछ भी, जैसे मैंने कहा चलो अपन टीवी देखते हैं, तो क्या बोलेंगे? लेट्स वॉच टीवी. दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलके कोई भी काम करते हैं, लेट अस एक्शन. पूरा क्या है? लेट अस एक्शन. और कोई भी काम एक व्यक्ति अकेला करता है, अगर वो ऐसा कहे कि ये काम मुझे करने दो, तो बोलेंगे लेट मी एक्शन. क्या बोलेंगे? लेट मी एक्शन. मिलके कुछ भी काम करेंगे दो या दो से ज़्यादा तो बोल देंगे लेट अस एक्शन. क्या बोलेंगे? लेट अस एक्शन. चलो मैंने कहा टीवी देखते हैं, लेट्स वॉच टीवी. क्रिकेट खेलते हैं, लेट्स प्ले क्रिकेट. चलो म्यूजिक सुनते हैं, लेट्स लिसन म्यूजिक, है ना। कुछ भी काम दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलके करते हैं तो अपन बोल देते हैं लेट्स एक्शन. क्या बोलते हैं? लेट्स एक्शन. दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति होने चाहिए। और कोई भी काम अगर अकेला व्यक्ति करे कि वो ये कहे कि मुझे ये काम करने दो, मी, तो लेट मी एक्शन. क्या बोलेंगे? लेट मी एक्शन. एक्शन का मतलब यहाँ पे वर्ब से है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से है, है ना। लेट मी एक्शन. चलो कोई भी काम मैंने कहा मुझे बाहर जाने दो, <clears throat> क्या बोलूँगा? लेट मी गो आउटसाइड. क्या बोलूँगा? Let me go outside. Let me को जोड़ के बोलते हैं लेमी। क्या बोलते हैं? लेमी एक्शन. लेट और मी को जोड़ के लेमी बोला जाता है। देखो अपन तो क्या करते हैं, हमेशा खुले खुले शब्दों का यूज़ करते हैं, तोड़ के शब्दों का यूज़ करते हैं। जैसे लेट मी एक्शन, अंग्रेज ऐसा नहीं बोलता है, अंग्रेज बोलता है लेमी एक्शन। वो कभी भी ऐसे मतलब शब्दों को अलग अलग करके नहीं बोलता। लेमी एक्शन, जैसे लेट मी को लेमी, जैसे वो काफ़ी सारे शब्द जो है सेंटेंसेज है उनको जोड़ के बोलना पसंद करता है। जैसे don't, I don't watch TV, अपन बोलते हैं I do not watch TV, वो बोलता है आई डोंट वॉच टीवी। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, जोड़ के बोलने वाला अच्छा सिस्टम है। इसमें अपने को मतलब थोड़ा सा टाइम सेविंग होती है, इसलिए तो अंग्रेजी यूज़ करता है इसको। तो दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिल के कुछ भी काम करते हैं तो लेट्स एक्शन बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? लेट्स एक्शन. अकेला अगर कोई भी काम करे कि अगर कह दे कि मुझे ये काम करने दो, किसको? मुझे ये काम करने दो तो let me action. क्या बोलेगा? Let me action. चलो मैंने कहा बाहर चलते सभी मिल के चलेंगे, let's go outside. क्या बोलेंगे? Let's go outside. मुझे जाने दो, let me go outside. क्या बोलेंगे? Let me go outside. चलो बातें करते हैं, let's talk. मुझे बात करने दो, let me talk. चलो क्रिकेट खेलते हैं, let's play cricket. मुझे खेलने दो, let me play cricket. क्या बोलेंगे? Let me action. दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलकर कोई भी काम करते तो अपन बोल देते हैं let's action. क्या बोलते हैं? L E T apostrophe T, L E T apostrophe S, let's action. कोई भी काम मुझे करने दो तो क्या बोलेंगे? Let me action. क्या बोलेंगे? Let me action. कोई भी काम इनको करने दो, अगर लड़की है तो सी, लड़का है तो ही, है ना। Let him action, let her action, let them action. मैंने कहा इनको जाने दो, let her go. Let her को भी जोड़ के अंग्रेज बोलता ले हर। एक आपने सॉन्ग सुना होगा इनी मीनी मायने मोला, उसमें कहता है इप्सी होला ले हर गो, इप्सी होला ले हर गो। लेट हर को वहां पे वो यूज करा ले हर गो, let her action. तो दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलके कुछ भी काम करते, अगर कहते कि चलो ये काम करते हैं तो बोलेंगे let's action. चलो मुझे ये काम करने दो, ले मी एक्शन। क्या बोलेगा? ले मी एक्शन। चलो चलते हैं, let's go. मुझे जाने दो, ले मी गो। चलो खाते हैं, let's take. मुझे खाने दो, ले मी टेक। चलो बातें करते हैं, let's talk. मुझे बात करने दो, ले मी टॉक। चलो टीवी देखते हैं, let's watch. मुझे टीवी देखने दो, ले मी वॉच। चलो क्रिकेट खेलते हैं, let's play cricket. मुझे क्रिकेट खेलने दो, ले मी प्ले क्रिकेट। चलो म्यूजिक सुनते हैं, let's listen music. मुझे सुनने दो, ले मी लिसन म्यूजिक। चलो चाय बनाते हैं, मिलके बनाएंगे, let's prepare tea. अब मैंने कहा मुझे चाय बनाने दो, क्या बोलूँगा? ले मी प्रिपेयर टी। इनको बना दो, बनाने दो, let her prepare tea, let him prepare tea, let him prepare tea, let them prepare tea. बाहर कोई बैठे थे दो चार जने, आपने कहा कि आप जल्दी क्लास ख़त्म कर लो, वो लोग जा रहे हैं। मैंने कहा if they are going let them go, let them go, उनको जाने दो, let them go. उनको बात करने दो, let them talk. उनको आने दो, अंदर आने दो, रोको मत, let them come inside. उनको क्रिकेट खेलने दो, let them play cricket. उनको टीवी देखने दो, let them watch TV. तो मुझे कोई भी काम करने दो, let me action, let you action, let him action, let her action, let them action. Action तो समझ गए ना, एक्शन की जगह अपने को वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है, एक्शन की जगह वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है।
Let him action, let her action, let them action, ठीक है। कोई भी काम दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलके करेंगे तो क्या बोलेंगे? Let's action. क्या बोलेंगे? Let's action. मुझे काम करने दो, let me action. क्या बोलेंगे? Let me action. चलो बाहर चलते हैं, let's go outside, let's watch TV, let's play cricket, let's read book, let's get up, let's go, let's see. चलो देखते हैं क्या होता है, let's see. चलो बातें करते हैं, let's talk. चलो सुनते हैं, let's listen. चलो म्यूजिक प्ले करते हैं, let's play music. चलो डांस करते हैं, let's dance. चलो बाइक खरीदते हैं, let's buy bike. दो या दो से ज़्यादा व्यक्ति मिलकर कोई भी काम करेंगे तो बोलेंगे let's action. क्या बोलेंगे? Let's action. अकेला कोई भी काम करेगा, अगर कह दे कि मुझे ये काम करने दो तो let me action. Let me को जोड़ के शॉर्ट में बोला let me action, ठीक है। अब अपन आते हैं, शुरुआत करते हैं। कोई भी काम अपनी लाइफ में शामिल है, है ना। कोई भी काम अपन ने पास्ट में लगातार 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 किया, वो एक काम था, वो अपनी लाइफ में शामिल हो गया, तो अपन ने बोल दिया क्या? I action. क्या बोल दिया? I action. I action मतलब कोई भी काम पास्ट में लगातार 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 किया तो अपन ने बोल दिया I action. I action से बनने वाले सारे सेंटेंस किसके होंगे? लाइफ के होंगे। किसके होंगे? लाइफ के होंगे, है ना। कोई भी काम पास्ट में लगातार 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 किया और वो काम अगर अपनी हैबिट में शामिल हो जाए, अपनी लाइफ में शामिल हो जाए, तो अपन बोल देंगे I action. क्या बोल देंगे? I action. मैं टीवी देखता हूँ तो मैं बोल दूंगा I watch TV. पता कैसे चला टीवी देखना काम है? मैंने पास्ट में लगातार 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 किया और वो काम मेरी लाइफ में शामिल हो गया, मेरी हैबिट में शामिल हो गया, तो मैं बोल दूंगा I action. क्या बोलूँगा? I action. I watch TV. इसका मतलब होगा मैं टीवी देखता हूँ, मैं टीवी देखता हूँ। कोई भी काम लगातार लगातार किया। अब मैं क्रिकेट खेलता हूँ, क्रिकेट खेलना काम है, मेरी लाइफ में शामिल है, तो मैं बोल दूंगा I play cricket. Action क्या है? खेलने का, खेलने का एक्शन तो प्ले है। क्या खेलता हूँ? Cricket. I play cricket. अगर मैं क्रिकेट के और भी कुछ खेलता हूँ तो भी मैं बोल सकता हूँ I play hockey, I play hide and seek, कुछ भी। I action. क्या बोलूँगा? I action. अब आपको नियम आ गया, कोई भी काम पास्ट में लगातार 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 किया, वो एक काम था, अपनी लाइफ में शामिल हो गया, तो उसके लिए बोल दिया I action. क्या बोल दिया? I action. I action से बनने वाले सारे सेंटेंसेस लाइफ के होंगे। किसके होंगे? लाइफ के होंगे। लाइफ मतलब कोई भी काम पास्ट में हैबिचुअली किया है, वो अपनी हैबिट में शामिल है, अपनी आदत में शामिल है। इनको हैबिचुअल सेंटेंसेस या आदतन सेंटेंसेस कह सकते हैं, है ना। अपने फ्रीक्वेंसी के साथ की है ये काम।
अब मैं टीवी देखता हूँ तो वॉच टीवी, क्रिकेट खेलता हूँ तो आई प्ले क्रिकेट, जल्दी उठता हूँ तो I get up early, I play cricket, है ना, I get up early, I come in time, I read books, I worship the God, I talk in English. कोई भी काम, बस अपने को ध्यान क्या रखना है कि कोई भी काम पास्ट में लगातार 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 किया, वो एक काम था, अपनी लाइफ में शामिल है, तो अपन बोल देंगे I action, I get up early, I get up early. मैं अगर समय पे आता हूँ तो मैं क्या बोल दूंगा? आई कम इन टाइम। क्या बोल दूंगा? I come in time. I play cricket, I play cricket, है ना, I action, I play cricket. अब मैं बुक्स पढ़ता हूँ, बुक्स पढ़ना काम है, मैंने आज पढ़ी, कल पढ़ी, उससे पहले, उससे पहले, उससे पहले, लगातार लगातार पढ़ी, बुक्स पढ़ना काम लाइफ में शामिल हो गया, तो मैं बोल दूंगा आई, क्या बोलूँगा? एक्शन। एक्शन क्या है? एक्शन है पढ़ने का, रीड, तो बोल दूंगा आई रीड बुक्स। क्या बोलूँगा? I read books. अब मैं भगवान की पूजा करता हूँ, पूजा करना काम है, मैंने आज की, आज नहीं की तो कोई नहीं, कल की, उससे पहले की, उससे पहले की, पास्ट में लगातार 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 पूजा की, पूजा करना काम लाइफ में शामिल हो गया, तो मैंने बोल दिया आई एक्शन। एक्शन क्या है? वर्शिप द गॉड। क्या बोला? आई वर्शिप द गॉड। पूजा करना काम मेरी लाइफ में शामिल हो गया, मेरी हैबिट में शामिल हो गया। I action, I worship the God. मैं English में बात करता हूँ, बात करना काम है, मेरी लाइफ में शामिल है, मैंने लगातार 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 बात की, बात करना काम लाइफ में शामिल हो गया, तो मैंने बोल दिया I talk in English, I talk in English. अब कोई अदर लैंग्वेज में आप बात करते हो, है ना, किसी भी लैंग्वेज में बात करते हो, I talk in Hindi, I talk in Sanskrit, I talk in that language, जो भी लैंग्वेज में बात करते हो वो बता देना। तो अब आपको याद क्या रखना है, कोई भी काम पास्ट में लगातार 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 किया, वो एक काम था, वो आपकी आदत में शामिल हो गया, आपकी हैबिट में शामिल हो गया, तो आप बोल सकते हो आई एक्शन। क्या बोलेंगे? I action. I action. Action क्या है? खेलने का प्ले है, जाने का गो है, आने का कम है, सुनने का टॉक है, बात करने का, अ, सुनने का लिसन है, बात करने का टॉक है। तो कुछ भी काम करते अपनी लाइफ में शामिल है तो अपन बोल देंगे आई एक्शन। कुछ भी काम जो करते हैं अपनी लाइफ में शामिल है, आई एक्शन, आई एक्शन। कुछ भी काम करता है, सुबह से लगा के शाम तक के सारे काम जो अपन करते हैं, जो अपनी लाइफ में शामिल है, आई एक्शन नियम है। उसके बाद में जो सिंपल और कॉमन एक्शंस है उनको लेके आप सेंटेंसेस बना सकते हो। जैसे बहुत सारे एक्शंस हो गए, बाहर आपको प्रैक्टिकली देखना है, सुबह से लगा के शाम तक क्या क्या करते हैं। सुबह उठते हैं, उठना काम लाइफ में शामिल है, तो आपने बोल दिया गेट अप।
उठने के बाद में ब्रश करते हैं, ब्रश करना काम है, लाइफ में शामिल है। आज ब्रश किया, कल किया, उससे पहले, उससे पहले, उससे पहले, उससे पहले, लगातार लगातार किया, तो बोल दिया I brush up my teeth. Brush up करने के बाद में क्या करते हो? अपना चेहरा धोते हैं। अगर धोने का एक्शन क्या है? वॉश है। आज मुंह धोया, कल धोया, उससे पहले, उससे पहले, उससे पहले, लगातार लगातार मुंह धोया, धोना काम लाइफ में शामिल हो गया, तो क्या बोल दिया? I wash my face. उसके बाद में मैंने कहा मैं मुंह धोने के बाद में मैं तो टॉयलेट चला जाता हूँ, I go to toilet, I go to loo, है ना, I go to loo. Loo जाना काम है, आज गया, कल गया, उससे पहले, उससे पहले गया। डेफिनेशन याद रहनी चाहिए। कोई भी काम पास्ट में लगातार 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 किया, वो एक काम आपकी लाइफ में शामिल हो गया, तो आपने बोल दिया I action, I worship the God, है ना। उसके बाद में मैं मतलब जाता हूँ, टॉयलेट जाता हूँ। टॉयलेट जाने के बाद में मैं क्या करता हूँ, मैं टॉयलेट जाने के बाद में हाथ धोता हूँ। आई एक्शन, एक्शन क्या हाथ धोने का? I wash my hands. हाथ धोने के बाद में मैं नहाता हूँ, I take bath. नहाने के बाद में मैं अपना चेहरा जो है या अपना जो बॉडी है उसको वाइप करता हूँ। I wipe my body with towel, I wipe my body with towel. अब उसको टॉवेल से साफ करने के बाद में, बॉडी को टॉवेल से साफ करने के बाद में मैं क्या करता हूँ, मैं कपड़े पहनता हूँ। I put on clothes. पहनने का एक्शन है कॉमन पुट ऑन। कुछ भी पहनते हो, I put on clothes, I put on shirt, I put on jeans, I put on, कुछ भी पहनते हो, पहनने का एक्शन क्या है? पुट ऑन है। क्या है? पुट ऑन। तो I put on dress. पहनने के बाद में मैं बैठ के टीवी देखता हूँ थोड़ी देर, I watch TV. TV देखने के बाद में मैं अखबार पढ़ लेता हूँ थोड़ी देर, I read newspaper. मैं अखबार पढ़ने के बाद में मैं ब्रेकफास्ट करता हूँ, I take breakfast. Breakfast करने के बाद में मैं ऑफिस चला जाता हूँ, I go to office. College चला जाता हूँ, I go to college. School चला जाता हूँ, I go to school. Market चला जाता हूँ, I go to market. कहीं पे भी जाते हैं, जाना काम लाइफ में शामिल है, तो आज के बाद आप बोल देना आई एक्स।